युगक की मौत को लेकर परिजनों ने थाना प्रभारी पर मारपीट का लगाया आरोप साथ ही किया थाने का हिराप तो वही मौके पर पहुँचे स्पी मध्यप्रदेश के भिंग जिले में पुलिस लॉगडाउन का पालन कराने के नाम पर वेकसूर लोगों को अपना निशाना बना रही है ताजा मामला मालनकूर थानाक शेत्र का है जहां चक्की पर गेहुपिसाने अपने भाई और एक अन्यसाथी के साथ जा रहे एक युगग की पुलिस ने बेरहमी से पिटाई कर दी जिससे वो गंभीर रूप से घायल हो गया जिसे इलाज के लिए आनन फानन में ग्वालियर अस्पताल ले गए जहां उसने इलाज शुरू होने से पहले ही दम तोर दिया वही परिजनों ने टी आई पर हत्या का मामला दर्ज कराने के लिए थाने का घिराब कर दिया ये मारपीट की तस्वीरे डिलिट करा दी है उसकी मौत हो गए पुलिस उसे आनन फानन में गवालियर अस्पताल ले गए परिजनों के मताबिक पुलिस ने इंदल के भाई को फोन कर इंदल की एक्सिडेंट से मौत होने की सूचना भी थी इस घटना के बाद परिजन और घ्रामीनों ने टी आई पर हत्या का मामला दर्ज करने और उन्हें हटाने की मान को लेकर ठाने का घिराब कर दिया वही स्थिती तनावपूर्ण होने पर पुलिस अधिक शक नागैंद्र सिंग मौके पर पहुंचते ही टी आई के बचाव में उतर आये और उन्होंने इस मामले को सड़क हाथसा बताते हुए मजिस्ट्रियल जाज के आदेश दे दिये ASP का कहना है कि जाज के बाद जो भी तथ्य सामने आएगे उसके आधार पर काविवाही की जाएगी जाजना है कहां से पकड़ के लाई थी पुलिस यही मालनपुर चाहिए अभी तब कोई जवाब ने दिया कोई जवाब ने जाएगे साब क्या नाम है उनका एदम से ओमर कितनी है जवाब ने ने जवाब ने लेकर आया जा रहा था है । जिसमें ऐसी जानकारी निली कि वैर दूने का प्रयास किया जिसमें उसे थोट आई इसके मज़र से अस्पतार में दोराने इलाज उसकी मिलकी हो गया पुर्य गटना क्रम है अन्य जोटी बड़ी खबर देखने के लिए हमारे चैनल पुलिस बीरोक्रेट्स निउस को बेल आइकान दबा कर सब्सक्राइब करें जिससे आपको हर खबर समय से मिलती रहे अधिक जानकारी के लिए हमसे संपर करें हमारे कॉंटेक नंबर है 9039011886 एवं 9770229999